नमस्कार, इंस्पिरेशनल गुरूजी यूट्यूब चैनल पर आप एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, नहरू यूवा केंदर संगठन, एन उटोनोमस बोड़ी ऑफ मिनिश्ची उफ यूथ अफिर्स और स्पोर्ट्स, गौर्वेंट उफ इंडिया ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है। नोटिफिकेशन में लिखा है दोस्तों, रिक्रीटमेंट ओफ 101 डिश्टिक यूथ कोर्टिनेटर यानि जिला यूवा संयोजग और 55 अकाउंटेंट कलरक कम टाइपिस्ट और 52 मल्टी टास्किंग स्टाफ यानि MTS की उन्होंने भरती निकाली है। तो जान लेते हैं क्या है मैंत्रकुन तारीक हैं, डेट ओफ कमेंस्मेंट फॉण लाइन अप्लिकेशन आपकी 15-12 से यानि आज से शुरू होने वाली है, लास्ट डेट ओफ सब्मिशन 31 बारा है और फीज की वी लास्ट डेट 31 बारा है, तो अगर आप ये Eligibility रखते हैं तो जाइए और अपलाई कीजिए, चलिए बता देते हैं क्या है Eligibility Criteria, क्या प्रोसेस रहेगी, जो टोटल आपकी पोस्टे हैं दोस्तों उन्दों ने एक चार्ट के द्वारा हमें बता रखा है, रिजर्व की कितनी हैं, तो अगर आप ये पोस्टें सारी जानना चाते ह तो इस PDF को description link से download कर सकते हैं, फिर मापको बता देता हूँ, essential जो coordinator है, उनके लिए पोस्ट ग्रेजुएट होना जरूरी है, किसी भी discipline में और desirable है, वो मंगा है तीन साल का experience हो, rural development, social sector, including voluntary work in reputation organization, फिर eligibility of post of accountant की eligibility नोने बी कॉंग हो, या फिर कोई ग्रेजुएट डिगरी हो, ले developing speed, तीस वर्ड पर मिनट हो, English और Hindi में 25 वर्ड पर मिनट हो, knowledge of computers, application, desirable उनोने कुछ इक्चुकों की भी मांग की, experience of two years in national service, volunteer, NCV, या राष्ट्य संभावना है हो जना, RSY, volunteer, or national youth corps, NYC, volunteer हो, PG degree of Rajiv Gandhi, National Institute of Youth Development, RG, NIYD, in various courses, will be added advantage, Multitasking staff के लिए इन्होंने matriculation या equivalent होने चाहिए, desirable वो हैं, जिन्नोंने NSV, RSY, NYC for a minimum period of 1 साल के लिए वहाँ काम किया हो, training in basic and refresher course in home guard or civil defense, तो वो students इनमे apply कर सकते हैं, फिर age की बात कर लेते हैं, तो सभी की age 28 कम से कम मांगी है, उन्होंने जो youth coordinator है और account कम clerical है, फिर उसके बा में Multitasking staff के लिए 18 से 25 साल के बीच होने चाहिए, reservation government of India के under आपको रहेगा, marital status ये कहते हैं कि कोईसी भी male का जिसने दो शादियां की है और दोनों बीवियां जिन्दा है, तो वो eligible नहीं है, और एक ऐसी female जिसने किसी male से शादि की है और उसकी दो बीवियां है, तो वो भी eligible नहीं है, फिर emoluments के आपकी बात कर लेते हैं, तो district youth coordinator को अच्छा खासा पैसा मिलेगा, 56,100 रुपे से 1,7,500 रुपे, बहुत अच्छी आपके शांदार रुपे है, शाथ में other benefits भी है, पोस्ट अचाउंट कलर कम टाइप पिष्ट के लिए आपको 25,500 से salary शुरू होगी, और 81,100 इसके अलावा आपके other benefits भी हैं, और multitasking staff के लिए minimum आपको 18,000 रुपे, basic pay के साथ 56,900 रुपे last pay होगी, और इसके साथ आपके other benefits भी हैं, तो examination का process जो रहेगा, आपका reasoning और general knowledge, English language और general paper understanding of Indian economic, social culture, legal and political environment, understanding community and youth development program और quantitative aptitude, तो total आपका 200 marks का ये exam रहेगा, और 120 minutes रहेंगे, इसी साथ से अलग-अलग पोस्टों के लिए हमनों ने marks decide की हैं, कितनी marks का क्या ये रहेगा, तो पूरा इसको detail में जानने के लिए, आप inspirational guru जी के link से इसको download कर सकते हैं, और इसके official website आपको बता दूँ, nyks.nick.in, तो आप चल्दी से जाकर इसको apply कर सकते हैं, आपका दिन सुभू.